हेलो एवरीवन, हमारे चैनल Food from Home में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार ढाबा स्टाइल Panchmel dal tadka. इसे आप पंचरत्न या Mix dal tadka भी कह सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। Mix dal tadka बनाने के लिए हमने पांच तरह के दाल ले लिए हैं। सारे दालों की क्वांटिटी सेम है। टू टेबल स्पून अरहर की दाल, चने की दाल और अरहर की दाल की क्वांटिटी आप बढ़ाना चाहे तो आप बढ़ा सकते हैं। मसूर की दाल, उड़द की दाल और मूंग की दाल, इन सारे दालों को हम एक मिक्सिंग बोल में मिक्स कर लेंगे। पांच अलग अलग दाल हम मिक्स करके दाल तैयार कर रहे हैं। बहुत ही हेल्दी ये दाल तड़का तैयार होगा। तो हमने मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम पानी डालेंगे और इसे हाथों से अच्छे से मसल के दो से तीन बार धो लेंगे। गंदा पानी हम हटा देते हैं। इसे हमने दो तीन बार अच्छे से धो लिया है। आपके पास टाइम है तो दाल में आप पानी डाल के इसे आधे घंटे के लिए ढक के रेस्ट पे रख दें, जिससे ये फूल जाएगा तो दाल को पकने में कम समय लगेगा। दाल का पानी हमने हटा दिया है। दाल को हम प्रेशर कुकर में डालेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो कप पानी। पानी की क्वांटिटी दाल के तीन गुना या चार गुना ले सकते हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता, दो लौंग, एक टुकड़ा दालचीनी का और एक बड़ी इलायची। इन सारे खड़े मसाले को हम ऐड करेंगे। अगर आप रेस्टोरेंट ढाबा स्टाइल बनाना चाहते हैं दाल तो ये खड़े मसाले आप स्किप ना करें। हल्दी, नमक और एक चम्मच देसी घी, इन सबको अच्छे से मिक्स करके कुकर का लिड लगा देंगे और चलते हम गैस की तरफ। हाई फ्लेम पे एक सीटी आने देते हैं। एक सीटी आने के बाद फ्लेम को कर देंगे लो और इसे दस मिनट कुक करेंगे। चने की दाल को कुक होने में टाइम लगता है। दस मिनट हो गया है। अब गैस को करेंगे ऑफ और इसे अपने आप ठंडा होने देते हैं। ठंडा हो गया है। कुकर का लिड हम हटाएंगे। ये देखिए, दाल भी हमारा बहुत अच्छे से कुक हो गया है। अब दाल को हम फ्राई कर लेते हैं। दाल को फ्राई करने के लिए हमने एक कढ़ाई ले लिया है। कढ़ाई में एक से दो चम्मच ऑयल ले लेंगे, थोड़ा सा साबुत जीरा और एक बारीक कटा हुआ प्याज। इसे हम चला लेंगे। हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इसे भून लेना है। बीच बीच में चलाते रहेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक, आधा चम्मच ग्रेट किया हुआ लहसुन। इसे भी हम चला लेते हैं। कुछ सेकंड इसे भी भून लेंगे जिससे इसका कच्चापन निकल जाए। अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। तो दो टमाटर को हमने बारीक चॉप करके ले लिया है। इसे ऐड करके सॉफ्ट होने तक इसे भून लेंगे। साथ ही साथ इसमें हम नमक ऐड कर देते हैं जिससे ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। नमक आप सावधानी से ऐड करें क्योंकि हमने दाल को कुक करते समय भी नमक ऐड किया हुआ था।
इसे हम कवर कर देंगे जिससे ये जल्दी सॉफ्ट होगा और बीच बीच में चलाते रहेंगे। टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो हरी मिर्च, बीच से हमने कट लगा के ले लिया है, आधा चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला पाउडर और कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे कुक किया हुआ दाल। दाल अभी बहुत ज़्यादा थिक है तो दाल की कंसिस्टेंसी को बैलेंस करने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे गर्म पानी। गर्म पानी आप अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, जितना आपको दाल पतला गाढ़ा चाहिए। कुकर में हम थोड़ा सा पानी डाल के ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट इसे हम कुक कर लेंगे। लिड हम लगा देते हैं। ये देखिए दाल हमारा तैयार है। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला है ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम लिड लगा देते हैं। फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है। इसे हम साइड में रखेंगे और एक मज़ेदार सा तड़का तैयार करते हैं। तड़का बनाने के लिए हमने एक तड़का पैन में दो चम्मच देसी घी ले लिया है। घी बटर आप कुछ भी ले सकते हैं। घी की क्वांटिटी आप बढ़ाना चाहें तो आप बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा साबुत जीरा, बारीक कटा हुआ अदरक, लहसुन, टू पिंच हींग, इन सबको गोल्डन होने तक भून लेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे कसूरी मेथी। तो आप कसूरी मेथी को स्किप बिल्कुल ना करें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और कलर के लिए कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को हमने लो रखा हुआ था, अब फ्लेम को कर देंगे ऑफ। साबुत लाल मिर्च डालना मैं भूल गई थी। घी अभी गर्म है तो इसमें हम साबुत लाल मिर्च ऐड कर देते हैं। फटाफट हम तड़के को दाल में मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है। इस मिक्स दाल तड़के को आप प्लेन राइस, जीरा राइस, रोटी, बाटी किसी के साथ भी सर्व करिए। इतना टेस्टी मज़ेदार बना है कि आप रेस्टोरेंट, ढाबा, होटल जाना भूल ही जाएंगे। बारीक कटे हुए हरे धनिए से इसकी गार्निशिंग करेंगे और एक सर्विंग बोल में हम सर्व कर लेते हैं। तो कैसी लगी आपको पंचमेल दाल तड़के की रेसिपी?